हेलो स्टूडेंट, आपका साइंस थिंक एकेडमी में स्वागत है। आज का हमारा विषय है कक्षा बारह Biology यानी जीव विज्ञान। आज जीव विज्ञान पाठ छः से विकास लेसन की आज चर्चा करेंगे। इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं और कुछ लॉन्ग और short question दिए गए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करने से पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर इसको जल्दी से कर दें। चलिए हम शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि बहुविकल्पी में कि उत्परिवर्तनवाद दिया था, मतलब उत्परिवर्तनवाद किसने दिया? ए है लामार्कवाद ने, बी डार्विन ने, सी ह्यूगो डी ब्रीज ने और डी वायलेस ने। तो ये जो उत्परिवर्तनवाद दिया था, उत्परिवर्तनवाद जो दिया था ये ह्यूगो डी ब्रीज ने ये दिया था। तो हम निशान लगा देंगे ह्यूगो डी ब्रीज। अगला सवाल चलते हैं कि आधुनिक मानव का निकट संबंधी है। तो आधुनिक मानव का निकट संबंधी ऑप्शन ए है गोरिल्ला, बी है गिब्बन, सी है ओरंग उटान, डी है चिंपैंजी। तो आधुनिक मानव का जो सबसे निकट संबंधी है वो है चिंपैंजी। हम चिंपैंजी पर निशान लगा देंगे। अगला क्वेश्चन है कि प्राकृतिक चयन सिद्धांत किसने दिया? बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल बार बार पूछे जाते हैं। प्राकृतिक चयन सिद्धांत किसने प्रतिबद्ध किया? पहला है लैमार्क ने, दूसरा ह्यूगो डी ब्रीज ने, तीसरा बीजमान और डी है डार्विन। तो इसमें जो सही उत्तर है वो डार्विन आते हैं। मतलब डार्विन ने, डार्विन नहीं ये गलत हो गया, मतलब ये ये प्राकृतिक चयन सिद्धांत जो दिया था ये डार्विन ने दिया था, हम डी पर निशान लगा देंगे। अब अगला क्वेश्चन है जियो जातियों की उत्पत्ति या ओरिजिन ऑफ स्पीशीज पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये है लैमार्कवाद, लैमार्क ने, बी डार्विन ने, सी जो है ये डी ब्रिज ने और डी मेंडल ने। तो इसमें जो सही उत्तर है ये है डार्विन। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज यानी जातियों की उत्पत्ति की जो पुस्तक लिखी थी वो डार्विन ने लिखी थी। ये थे बहुविकल्पी प्रश्न। अब कुछ जो है इम्पॉर्टेंट प्रश्न जो एक एक नंबर दो नंबर के पूछ लिए जाते हैं उसकी हम चर्चा करेंगे। दूसरे का है बिग बैंग परिकल्पना क्या है? इम्पॉर्टेंट सवाल है, देख लीजिएगा। अगला है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार सवाल पूछे जाते हैं ये, संयोजक कड़ी से आप क्या समझते हैं? आर्कियोप्टेरिक्स किन दो वर्गों की संयोजक कड़ी है? इसको देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है कि अवशेषी अंग क्या है, ये भी बहुत सवाल पूछे जाते हैं। मनुष्य में पाए जाने वाले किन्हीं दो अवशेषी अंगों के नाम लिखिए। एकदम कॉमन क्वेश्चन ये है, ये बार बार पूछे जाने वाले सवाल हैं। अगला है कि अपसारी विकास एवं अभिसारी विकास की परिभाषा दीजिए। अपसारी विकास एवं अभिसारी विकास की परिभाषा, इसको भी देख लीजिएगा आप। अब अगला क्वेश्चन है कि जीवाज्योत्पत्ति से आप क्या समझते हैं? जीव की उत्पत्ति के संबंध में लुईस पास्चर द्वारा किए गए प्रयोग को समझाइए। लुईस पास्चर का एक प्रयोग है, उसको चित्र बना के समझा देना है। अगला क्वेश्चन है कोएसवेट्स कोएसरवेट्स पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिए जाते हैं। अगला समजात एवं समरूप अंग, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। समजात एवं समरूप अंग को उदाहरण सहित समझाइए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन है कि अनुकूली विकिरण को परिभाषित कीजिए। अनुकूली विकिरण को परिभाषित कीजिए, उपयुक्त उदाहरण सहित इनकी व्याख्या कीजिए। अगला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टैनले मिलर के प्रयोग का नामांकित चित्र सहित वर्णन करना है। स्टैनले मिलर का जो चित्र है वो बना देना है और उन्होंने क्या किया था, क्यों किया था, उसको चित्र सहित वर्णन कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट, बार बार ये सवाल पूछे जाते हैं। अगला है कि उत्परिवर्तन क्या है, जैव विकास में इसके महत्व पर प्रकाश डालिए, देख लीजिएगा। अगला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्राकृतिक चयन सिद्धांत बार बार पूछे जाते हैं कि डार्विन के प्राकृतिक चयन सिद्धांत का वर्णन कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग देख लेंगे, पढ़ लीजिएगा, रट लीजिएगा एकदम। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट करो। सवाल पूछे जाते हैं अंतर, नियंडरथल मानव तथा क्रो-मैग्नान मानव, देख लीजिएगा। और टिप्पणी में कभी कभी पूछ लिया जाता है कि नियंडरथल मानव और क्रो मानव पर टिप्पणी लिखिए, अंतर देख लेंगे, टिप्पणी अपने आप हो जाएगी। अगला है कपि मानव तथा जावा मानव, इसकी भी टिप्पणी पूछ जाती है, अंतर भी पूछ लिए जाते हैं, देख लीजिएगा। Lamarkvad डार्विनवाद में अंतर और कभी-कभी समानताएं पूछी जाती है, ये अंतर और समानताएं बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप देख लेंगे। अगर ये सब पढ़ लेते हैं, कई सौ घुमा के सवाल पूछे जाएंगे, आप उसको हल कर लेंगे। अगला निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखो। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है नौ डार्विनवाद पूछे जाते हैं दो नंबर की। उत्परिवर्तनवाद क्या है? पेकिंग मानव क्या है? जितने भी मानव हैं, निएंडरथल मानव, क्रोमैग्नॉन मानव, पेकिंग मानव, जावा मानव, कपि मानव, सब एकदम रट लीजिएगा। आधुनिक मानव, इसमें से एक दो मानव ज़रूर पूछे जाएंगे, दो नंबर के, एक नंबर के। अगला है जैव विकास, जैव विकास पर टिप्पणी लिख देना है। फिर अगला है आधुनिक मानव, आधुनिक मानव पर टिप्पणी लिख देना है। तो इस तरह से पार्ट छः के जो विकास चैप्टर से जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे हमने बता दिया है। एग्जाम में यहीं से सवाल पूछे जाते हैं, इसको देख लीजिएगा और कोई कोई ऐसा सवाल नहीं जो यहाँ से ना पूछे जाए। चलिए, वीडियो लंबी हो रही है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you.